सुप्रभात बच्चों, आज हम लोग हिंदी विषय में भाषा अभ्यास पुस्तक पेज पैंसठ पढ़ने जा रहे हैं। पेज सिक्सटी फाइव। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग पेज है। इम्पोर्टेंट इसलिए क्योंकि इसमें ग्रामर के तीन चीज पढ़ना है। ग्रामर यानी व्याकरण, व्याकरण का तीन चीज पढ़ना है जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। एक बार हम लोग फिर अपना याद ताजा कर लेंगे। थर्ड है समझकर पूरा कीजिए। ये जो समझकर पूरा कीजिए, इसमें एक को अनेक में बदलना है। वन मैनी जैसे हम लोग पढ़े थे, सिंगुलर प्लूरल जैसे होता है, वैसे इसमें वन को मैनी में बदलना है, एक को अनेक में बदलना है। और पहले हम लोग ये कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि चौथा में क्या होगा और पांचवा में मैंने सुलझाने जा रहे हैं।
वन क्या होगा?
एक तोता, वन पैरोट, यहाँ चार तोते लिखे हुए हैं। उदाहरण में चार तोते लिखे हुए हैं। इसी तरह हम लोग को समझ करके सबको बनाना है। तो ख में है एक किताब, एक किताब, और जब पांच किताब रहेंगे तो कैसे लिखेंगे हम लोग? पांच किताबें, फाइव बुक्स जब रहेंगे तो हम लोग पांच लिखा हुआ है किताबें लिखेंगे। क में छोटी ई, त में आकार, ब में एकार, किताबें। समझ में आ गया बच्चों आप लोगों को। उसी तरह ग में एक बच्चा है और यहाँ सॉल्यूशन में दो बच्चे होंगे, दो बच्चे। ब आधा च पूरा च एकार, दो बच्चे। घ एक रुपया तीन रुपये, एक रुपया तीन रुपये। र में छोटी उ, प य। उसके बाद एक औरत सात औरतें, औकार औ र त, औरत। सबसे पहले औ लिखे, फिर र लिखे, फिर त लिखे, तो सात औरत हो गया, इसमें एकार लगा देंगे, सात औरतें। तो ये एक और अनेक आप समझ गए। अब दूसरा क्या है, दिए गए शब्दों के समान लय वाले शब्द चुनकर रिक्त स्थानों में लिखिए। यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं और यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं उसे इस शब्द का राइमिंग वर्ड्स बनाना है और खाली जगह में भरना है।
राइमिंग वर्ड्स किसे कहते हैं बच्चों? जो अंत में सुनने में एक जैसा लगे। जैसे यहाँ च में आकार दिया हुआ है तो जो शब्द हम लोग राइमिंग वर्ड्स का चुनेंगे उसमें भी च और आधा आकार लगा होना चाहिए। जैसे कच्चा का इसमें से खोजेंगे कौन होगा? खप्पर, रस्सी, बच्चा, धक्का, हल्ला। तो बच्चा ज़्यादा अप्रोप्रिएट लग रहा है, सटीक लग रहा है, इसलिए यहाँ पर हम लोग बच्चा लिखेंगे। उसके बाद यहाँ ख पक्का, पक्का का क्या होगा? खप्पर, रस्सी, धक्का, हल्ला। पक्का का होगा धक्का, यहाँ पर धक्का लिखेंगे। उसके बाद लस्सी लिखा हुआ है, लस्सी का क्या होगा? खप्पर, रस्सी और हल्ला बचा है तो रस्सी ही होगा, लस्सी का रस्सी। उसके बाद यहाँ छप्पर है, छप्पर खप्पर, चप्पर खप्पर, खप्पर, छप्पर खप्पर। बल्ला, बल्ला में अब एक ही शब्द बच गया है बच्चों, इसमें ल और आकार होता है, यहाँ भी ल और आकार है, इसलिए बल्ला का हल्ला होगा। तो यहाँ पर हम लोग बल्ला का हल्ला लिख देंगे। और अब लास्ट है फिफ्थ, दिए गए वाक्यों में विपरीत शब्दों पर घेरा लगाइए। यहाँ आप लोगों को क्या करना है, आप लोग वाक्य देख रहे हैं, वाक्य में विपरीत शब्द आए हैं, आप लोग को चुनना है कि किसका विपरीत क्या होगा। जैसे एक वाक्य पढ़ते हैं उससे और क्लियर हो जाएगा। क, खरगोश तेज दौड़ता है, कॉमा कछुआ धीरे, पूर्ण विराम। खरगोश तेज दौड़ता है, यहाँ एक शब्द आया तेज और यहाँ लिखा हुआ कछुआ धीरे, तो तेज का विपरीत शब्द क्या होता है? धीरे। तेज का विलोम शब्द क्या होता है? धीरे। तेज का उल्टा क्या होता है? धीरे। तेज का अपोजिट क्या होता है? धीरे। तो बच्चों, विपरीत, अपोजिट, विलोम, उल्टा सब एक ही चीज़ है। एक ही शब्द को अलग अलग नाम से पुकारते हैं। तो जैसे तेज का धीरे अपोजिट हो गया, उसी तरह इस वाक्य में देखते हैं किसका अपोजिट कौन है। ख, यह गुलाब खिला हुआ है पर गेंदा मुरझा गया है। अब अर्थ समझते हैं, गुलाब का फूल आप लोग देखे होंगे, यह गुलाब खिला हुआ है। गुलाब के फूल के बारे में बात किया जा रहा है कि ये खिला हुआ है, पर गेंदा गेंदा भी फूल का नाम है, मुरझा गया है। अभी गेंदा का फूल बहुत खिला हुआ है, गेंदा का फूल का मौसम है, ये पीले रंग का होता है, आप भी देखे होंगे, कुछ गेंदा ऑरेंज कलर का भी होता है। तो गेंदा मुरझा गया, तो यहाँ खिला खिला का उल्टा हम लोग को मुरझा मिल गया। खिला को घेरा लगाएँगे और मुरझा को घेरा लगाएँगे। खिला का विपरीत होता है मुरझा, तो यहाँ विपरीत शब्द बन गए। अब ग, मैंने तो धीरे से मारा था, कॉमा, पर ज़ोर से लग गया, पूर्ण विराम। मैंने तो धीरे से मारा था, धीरे, धीरे का उल्टा क्या होता है? ज़ोर। मैंने तो धीरे से मारा था पर ज़ोर से लग गया, तो यहाँ धीरो को घेरा लगाएँगे। ज़ोर धीरे का विपरीत शब्द है, अपोजिट है, तो इसको भी घेरा लगा देंगे। हो गया, ग हो गया। अब घ, देखने में यह किताब भारी लगती है पर है हल्की। कोई कोई वस्तु देखने में बहुत भारी लगता है लेकिन रहता है हल्का, ठीक उसी तरह यहाँ पर भारी और हल्की एक दूसरे का विलोम शब्द है, तो भारी को घेरा लगाएँगे और हल्की को घेरा लगाएँगे। भारी और हल्की हो गया। उसके बाद अंगा, अंगा में क्या है? पहाड़ से उतरना आसान है पर चढ़ना मुश्किल। बच्चों ये सेंटेंस बहुत ध्यान देने योग्य है। इस वाक्य इसमें क्या है? पहाड़ से उतरना आसान है, उतरना का विपरीत होता है चढ़ना, उतरना का चढ़ना होता है और आसान का मुश्किल होता है। यहाँ उतरना भी दिया हुआ है, चढ़ना भी दिया हुआ है, तो उतरना का चढ़ना, उतरना और चढ़ना को हम लोग अंडर लाइन कर देते हैं, उतरना चढ़ना, ताकि पता रहे कि उतरना का विपरीत ये है, और आसान का मुश्किल, आसान को घेरा लगा देते हैं।
अब मुश्किल को भी घेरा लगा देते हैं। समझ में आ गया? तो यहाँ पर इतने सारे विपरीत शब्द हैं। तो इसके पहले भी एक पेज में आप लोग विपरीत शब्द पढ़े हैं, दिन का रात, और यहाँ पर भी विपरीत शब्द है। तो विपरीत शब्द अभी से लेकर के हर क्लास में पढ़ना है, तो इसको जरूर याद कर लीजिएगा और ये आपकी हिंदी वोकेबलरी को स्ट्रांग बनाएगा। तो हम लोग इस पेज में तीन चीज समझे, एक एक अनेक समझे, दूसरा समान लय वाले शब्द समझे, और तीसरा विपरीत शब्द पढ़े वो समझे। तो ये आप लोग को बुक में ही बनाना है और बुक में बना करके भेजना है। धन्यवाद।